तुम्हारे बाप का देश नहीं है, सबका देश है ये। जब तुम लोग सड़कों के ऊपर राम बारात निकाल सकते हो, तो तुम लोग सड़कों पर जुलूस निकाल सकते हो, तो तुम लोग सड़कों पर धार्मिक प्रोग्राम कर सकते हो, क्या सात दिन के अंदर दो मिनट के लिए मुसलमान एक साइड में नमाज नहीं पढ़ सकता क्या? कौन सी आफत आ गई थी, क्या मुसीबत हो गई थी? एक साइड से वहां से बसें निकल रही हैं, वीडियो में स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि एक साइड से बसें निकल रही हैं, एक साइड नमाज पढ़ रहे हैं। अरे तुम लोग तो पूरे चक्के को जाम कर देते हो। अरे जब तुम्हारे नेता आते हैं, ढोंगी लोग आते हैं, पाखंडी लोग आते हैं, सुबह से शाम तक चक्का जाम होता है, क्या तब जाकर किसी को प्रॉब्लम नहीं होती? तब जाकर पुलिस कभी किसी पर लाठीचार्ज नहीं करती? क्या सड़क पर नमाज पढ़ना गलत है? यदि सड़क पर नमाज पढ़ना गलत है तो देश में दिन प्रतिदिन सड़कों पर धार्मिक प्रोग्राम होना भी गलत है। यदि नमाज पढ़ना गलत है तो रामलीलाओं के दौरान बाजारों से और मुख्य सड़कों से राम बारात और अन्य रैलियां निकालना भी गलत है। यदि सड़क पर नमाज पढ़ना गलत है तो नेताओं के द्वारा जब रैलियां निकाली जाती हैं, कई कई घंटों तक जाम रहता है, वो भी गलत है। और यदि जब सड़क पर नमाज पढ़ना गलत है तो कांवड़ियों के द्वारा चक्का जाम करना भी गलत है। यदि सड़क पर नमाज पढ़ना गलत है तो कांवड़ियों के ऊपर पुष्प वर्षा करना भी गलत है। यदि सड़क पर नमाज पढ़ना गलत है तो देश में कोई भी धार्मिक प्रोग्राम सार्वजनिक स्थान या सड़क पर हो, ये भी गलत है। दिल्ली के इंद्रलोक क्षेत्र में जो घटना हुई, सरकार ने बड़े होश और हवास से ऑर्डर पास कर दिया कि उस घटना को अंजाम देने वाले व्यक्ति को तीन महीने के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। मूर्ख समझ रखा है इस देश के लोगों को तुम लोगों ने, क्योंकि इतना बड़ा जुर्म करने वाला जिस व्यक्ति को फांसी की सजा होनी चाहिए थी, आप लोगों ने उसको केवल तीन महीने के लिए सस्पेंड किया। शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को। कैसा न्याय है आप लोगों का ये? क्या यही समानता है? क्या यही समानता का अधिकार है आपके लिए? क्या यही कानून रह गया है तुम्हारे लिए? शर्म नहीं आती तुम लोगों को? जिस व्यक्ति ने इतनी बड़ी गुना, इतना बड़ा गुनाह किया हो कि उसके लिए फांसी होनी चाहिए और तुम लोगों ने उसको तीन महीने के लिए सस्पेंड कर दिया, क्या हो गया उससे? और उसके साथ और भी पुलिसकर्मी थे, किसी पुलिसकर्मी के ऊपर आपने कोई कार्रवाई नहीं की, केवल एक व्यक्ति को जिसने लात मारी थी, जिसने घूंसे मारे थे लोगों में, और उनको उसको आप लोगों ने केवल तीन महीने के लिए सस्पेंड कर कर और मुसलमानों को यानी कि एक कम्युनिटी को बोल दिया कि भाई हम लोग अब आपके साथ हैं, हमने उसको सस्पेंड कर दिया है, इससे ज़्यादा क्या कर सकते हैं। शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए देश के नागरिकों को, कितने बड़े गुनाहगार को केवल तीन महीने के लिए सस्पेंड किया जाता है। अगर यही गुनाह उसने दूसरी कम्युनिटी के साथ किया होता तो आज पूरे देश में चक्का जाम होता। लेकिन कुछ लोगों के दिमाग में आज भी यह है कि नमाज सड़क पर पढ़ रहे थे, सार्वजनिक स्थान पर पढ़ रहे थे, इसलिए उनके साथ हुआ, सही हुआ। तुम्हारे बाप का देश नहीं है, सबका देश है ये। जब तुम लोग सड़कों के ऊपर राम बारात निकाल सकते हो, तो तुम लोग सड़कों पर जुलूस निकाल सकते हो, तो तुम लोग सड़कों पर धार्मिक प्रोग्राम कर सकते हो, क्या सात दिन के अंदर दो मिनट के लिए मुसलमान एक साइड में नमाज नहीं पढ़ सकता क्या? कौन सी आफत आ गई थी, क्या मुसीबत हो गई थी? एक साइड से वहां से बसें निकल रही हैं, वीडियो में स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि एक साइड से बसें निकल रही हैं, एक साइड नमाज पढ़ रहे हैं। अरे तुम लोग तो पूरे चक्के को जाम कर देते हो। अरे जब तुम्हारे नेता आते हैं, ढोंगी लोग आते हैं, पाखंडी लोग आते हैं, सुबह से शाम तक चक्का जाम होता है, क्या तब जाकर किसी को प्रॉब्लम नहीं होती?
तब जाकर पुलिस कभी किसी पर लाठीचार्ज नहीं करती। लेकिन तुम्हें शर्म आनी चाहिए, आज तुम इस देश को कहाँ लेकर चले गए। अगर मुस्लिम कम्युनिटी करे तो गुनाह है, और तुम लोग करें, तुम्हारे ढोंगी लोग करें, तुम्हारे ढोंगी नेता करें तो वो अच्छा है। अरे जग जाओ इस देश के लोगों, नागरिकों, इस देश के समझदार हिंदू भाइयों, समझदार दलित भाइयों, समझदार मुस्लिम भाइयों, जग जाओ। देश कहाँ जा रहा है जातिवाद के चक्कर में, पक्षपात के चक्कर में। ये इसके रिजल्ट बहुत परिणाम है जो बहुत बेकार निकलने वाले हैं। सब कुछ आपके सामने, कितना भेदभाव हो रहा है और फिर तुम लोग शांत बैठे हो। ये दिल दहलाने दिल दहलाने वाली बात है। धन्यवाद।